हेलो एवरीवन, मैं मास्टर हेमलता। आज मैं आपके लिए लाई हूँ, ये मैं रीडिंग एक आज कर रही थी तो उसमें कार्ड आए और ये गाइडेंस आई तो मैंने कहा आप लोगों के साथ भी शेयर की जाए और ये मुझे बहुत ही अच्छी चीज़ लगी। पहले ये वाला कार्ड आया था एस ऑफ स्वॉर्ड्स, फिर दो तीन कार्ड आए, उसके बाद आया जब एंड था वो एस ऑफ वेंड्स। तो इसमें एस ये जो हैंड्स पोजीशन है उसके बाद देखिए फिर मैंने जब मुझे ये फील हुआ हैंड्स पोजीशन पे कि भाई ये दोनों कार्ड क्या कह रहे हैं, क्या है, उसके बाद जो मैंने दोनों कार्ड और भी एस के निकाले और फिर मुझे जो गाइडेंस आई और जो मुझे इसका मतलब निकल के आया कार्ड में और वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ यहाँ पर। तो देखिए ये दोनों कार्ड्स का क्या मतलब, हैंड्स को देखिए, हैंड्स को जो ये वाला कार्ड है इसमें देखिए हैंड जो है उसका बैक साइड जैसे फिंगर्स है ना, फिंगर्स नहीं दिख रहे हैं, इसमें देखिए कैसे फिंगर्स दिख रहे हैं। तो इसमें क्या गाइडेंस आ रही है कि ये जो हैंड है ना वो ये बता रहा है कि पास्ट में, ये जैसे ये कार्ड पहले आया था पास्ट में, पास्ट में अगर ये कार्ड आपका पहले आता है, ठीक है, तो समझिए इस बात को कि ये कार्ड पहले आता है तो इसका मतलब ये है कि आपको एंजल या कोई और जो सपोर्ट कर रहा था वो बैक से कर रहा था, मतलब छुप के कर रहा था, आपके सामने नहीं आ रहा था। मतलब आप कुछ हीलिंग कर रहे हैं अपनी, तो आपको अगर ऐसा है तो एंजल हेल्प कर रहे हैं, लेकिन वो एंजल से आप नहीं रूबरू हुए, मतलब आपको हेल्प कर रहे हैं लेकिन दूसरी तरह से कर रहे हैं, किसी पर्सन को भेज देते हैं आपके पास या फिर आपको वो जो भी चीज़ें आपको चाहिए वो अवेलेबल करा देते हैं, तो बैक से आपको हेल्प कर रहे हैं वो, ठीक है। तो कोई इंसान है धरती का जो आपकी हेल्प कर रहा है तो वो भी बैक सपोर्ट कर रहा है, छुप छुप के कर रहा है, बैक सपोर्ट कर रहा है, लेकिन सपोर्ट कर रहा है। अब जब ये कार्ड आ रहा है फ्यूचर में, बाद में आता है, तो इसका मतलब ये है कि ये पर्सन, ये हैंड देखिए कि ऐसा लग रहा है जैसे बोल रहा है, मतलब सामने ऐसा फीलिंग आया मुझे। तो वही चीज़ जो आपको बैक सपोर्ट कर रही थी अब सामने आके सपोर्ट करेगी, चाहे वो इंसान है। अगर आप हीलिंग्स कर रहे हैं, मेडिटेशंस कर रहे हैं, तो अब आपका एंजल से मिलने का टाइम आ गया है। मतलब अब एंजल आपके साथ डायरेक्टली बात करेंगे। मतलब कई लोगों को ऐसा होता है ना कि एंजल्स हमसे बात नहीं करते, हमसे हमें फील नहीं होते, तो वो सब चीज़ें अब आपको होने लगेंगी। ये इसका मतलब है। फिर और अगर ये दोनों कार्ड आगे पीछे आते हैं, जैसे कि पहले ये वाला कार्ड आ गया, तो इसका मतलब है ये कि जो आपको पहले रूबरू हेल्प कर रहा था, बैक पीछे से आ, नहीं सामने से पर्सन भी आपको हेल्प कर रहा था, और ये बाद में आ जाता है, साथ में आते हैं तो तो इसका मतलब ये है कि वो आपको छोड़ के नहीं गया। अगर आपको ऐसा लग रहा है, जैसे कई लोगों को क्या होता है कि हमें एंजल पहले फील होते थे, अभी नहीं हो रहे, तो मतलब वो कहीं गया नहीं है, लेकिन थोड़ा छुप के हेल्प कर रहा है ताकि आप अपने अंदर की शक्ति को पहचान सकें, भले वो एक इंसान हो, भगवान हो, पेरेंट्स हो, कोई भी हो, ठीक है। मेन चीज़ क्या है, इसका मतलब है कि बैक सपोर्ट कर रहे हैं, छुप के हेल्प कर रहे हैं, और इसका मतलब, सॉरी, इसका मतलब क्या है कि फ्रंट में सामने आके हेल्प कर रहे हैं। अब देखिए इन दो कार्ड के अलावा अगर ये कार्ड आते हैं, फिर मैंने इन कार्ड्स पे भी कंसंट्रेट किया कि हैंड पोजीशन पे कंसंट्रेट किया कि हैंड पोजीशन क्या कह रही है। हैंड पोजीशन इस कार्ड की देखिए क्या कह रही है। देखिए पहले इस कार्ड को देखिए, इस कार्ड का क्या मतलब है कि एंजल अपने हाथ में ले रहे हैं आपको, मतलब आपको सपोर्ट नहीं दे रहे, आपको गोद में ले रहे हैं, आपकी पूरी ज़रूरतों को पूरा करेंगे, आपको वहाँ लेके जाएंगे जहाँ आपको जाना चाहिए। आपका हाथ आपको, आ, आप कोई काम कर रहे हैं उसमें आपको हेल्प कर रहे हैं, ऐसा नहीं। आप मेडिटेशन कर रहे हैं आपको हेल्प कर रहे हैं, ऐसा नहीं। आप मेहनत कर रहे हैं हेल्प कर रहे हैं, ऐसा नहीं। आपको रास्ता दिखाएंगे, आपको लेके जाएंगे वहाँ पर कि नहीं ये काम अब तुमको करना है। आप जो कर रहे हैं उसमें अभी तक उन्होंने सपोर्ट किया, लेकिन अब वो आपको बताएंगे कि ये करो। अब ये जो कार्ड है देखिए, इसमें हैंड नीचे है और ऊपर से भी है, यानी कि अब एंजल्स या जो भी आपको सपोर्ट कर रहा था वो आपको जहाँ लेके जा रहा था, जहाँ आपको हेल्प कर रहा है, रास्ता जो दिखा रहा है, ठीक है, ये रास्ता आपको दिखा रहे हैं, इसमें साथ में आपको डिवाइन हेल्प, देखिए ऊपर से बर्ड भी है, मतलब ये आपको जो लेके जा रहे हैं वो साथ में आपके ऊपर नज़र भी रखेगा डिवाइन कि रास्ता भटक ना जाए ये, ठीक है। ऐसे तो एंजल आपको लेके जा रहे हैं, आपको रास्ता दिखा रहे हैं, आपको जाना है, लेकिन क्या होता है कभी-कभी कि जैसे हम पेरेंट्स के साथ चल रहे हैं, पेरेंट आगे निकल गए, हम पीछे से गायब हो जाते हैं या इधर-उधर हो जाते हैं, तो यहाँ पर एंजल के साथ-साथ डिवाइन नज़र है आपके ऊपर, ठीक है। यानी कि एंजल्स के साथ साथ आपके साथ और भी शक्तियाँ, भगवान की शक्ति जुड़ सकती है, स्पिरिट गाइड की जुड़ सकती है। वैसे तो यहाँ पे एनिमल स्पिरिट गाइड है तो वो हो सकता है। अब मैं आपको चारों कार्ड का एक साथ मतलब बताती हूँ। देखिए पहला कार्ड बैक सपोर्ट कर रहा है कोई, दूसरा कार्ड फ्रंट सपोर्ट करेगा, अब सामने आके करेगा, अब सपोर्ट नहीं करेगा, सॉरी, हाँ मेरे पास चारों पीस साथ में <laughs> मैं भूल गई थी, सॉरी।
मैं एकदम सीरियस होकर वीडियो नहीं बना सकती हूँ, ठीक है। तो देखिए, पहले कार्ड का मतलब क्या है कि आपको बैक सपोर्ट कर रहा है कोई, फिर फ्रंट सपोर्ट कर रहा है। अब आपको रास्ता दिखा रहा है, आपको अपने हाथ में लेके जा रहा है, यानी कि रास्ता दिखा रहा है। माँ बाप जब हमें गोद में लेके कहीं जाते हैं तो इसका मतलब वो है कि हम पूरी तरह से उन पर निर्भर हो गए कि जहाँ वो ले जाएंगे वहाँ ले जाएंगे। यानी कि ये भी हो सकता है यहाँ पे कि आप अपने आप को यहाँ पर दोनों में यही है, क्योंकि हैंड तो है ही ना नीचे, तो अपने आप को सरेंडर कर दीजिए कि हाँ जहाँ ले जा रहे हो ले जाओ, जो चीज़ की गाइडेंस आए वो कर लो। और ये कार्ड का मतलब क्या है कि पूरी डिवाइन आपके साथ जुड़ चुकी है। तो कैसा लगा ये वीडियो, कैसा लगा ये गाइडेंस, मुझे ज़रूर बताना। और मैं इस तरह के गाइडेंस, मेरी कार्ड रीडिंग में बहुत सारे गाइडेंस आते रहते हैं, ऐसे पॉइंट्स जो बहुत सारे चीज़ों मेरे साथ क्या सबके साथ होता है जो कार्ड रीड करते हैं कि ये हैंड पोजीशन पे एकदम कॉन्सेंट्रेट फर्स्ट टाइम मैंने किया है, क्योंकि ये दो तीन कार्ड साथ में आए थे तो मुझे लगा कि इनके मीनिंग से हटकर कुछ है जो हम नॉर्मली पढ़ते हैं, तो क्या कहना चाह रहे हैं ये मुझे जानना है, तो फिर मैंने कॉन्सेंट्रेट किया। तो अगर आपको ये टिप अच्छा लगा है तो मैं आगे आपको शेयर ज़रूर करूँगी इन चीज़ों को। और मैंने टैरो कार्ड्स की जो पूरी क्लास है वो फ्री डाली हुई है, सेवेंटी के आसपास कार्ड्स हैं, की वीडियो हैं, सॉरी, आप देखना चाहें तो इसी चैनल पर आपको मिलेंगी। और मैंने फाइंड रूट कॉज की भी पूरी क्लास बनाकर हिंदी में डाली हुई है, क्योंकि उसकी गाइड बुक इंग्लिश में है। आप thank you everyone, thank you.